एक हफ्टे के लंबे इंतिजार के बाद काफी कुछ तोलने के बाद बीजेपी आई और अब कॉंग्रेस भी इस बहास के अंदर आ गई है अकल हमने कहा था टूइट करके कि क्योंकि आज अजय माकन जी आए है इस बहास के अंदर तो हम कल बताएंगे कि कॉंग्रेस और अजय माकन जी इस बहास के अंदर क्यों नहीं आ रहे थे उसका क्या कारण था कि कॉंग्रेस इस बहास से बच रहे थी उसका मूल कारण यह है कि जो री डेवलेप्मेंट का जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है जिसके अंदर ये सारी दिल्ली के अंदर नई दिल्ली वाले शेत्र के अंदर पुरानी कलोनियों को तोड़के नई बिल्डिक्स बनाने की बात है और पेड़ों को काटने की पूरी की पूरी पूरा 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 का है और कॉंग्रेस के काबिल मंत्री अजय माकन जी ने खुद तंसके ओपर चुपी साथ रखी थी मगर अपनी पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष को नहीं बताया कि सोयम जब वो खुद मंत्री थे मुदी थे जो आज हर्दीप पुरी हैं जो कभी अजय माकन थे उनके समय में ये प्रोजेक्ट जो है शुरुआत हुई थी